विक्की और गट्टू का सादावर्दी में तेनात पुलिस वालों ने रात साथ बजे बाजार से पीछा किया विक्की आननदपाल सिंग का छोटा भाई था वो जैसे ही सर्वन सिंग के घर में गुशे पुलिस ने उस घर की पहचान कर ली और एक घंटे बाद कई थानों के पुलिस जाबते ने खेत में बने उस घर को चारों तरफ से घे लिया आननदपाल को सूचना मिली तब तक पुलिस चारों तरफ से घेराबंदी कर चुकी थी साड़े आठ बजे पुलिस ने घेराव किया लेकिन पुलिस और रात होने का इंतजार कर रही थी आनन्दपाल से साड़े नो बजे पुलीस ने सरेंडर करने को कहा आनन्दपाल की तरफ से कोई जवाब नहीं आया वो छट पर चट गया एक महिला ने कहा कि यहां कोई नहीं है हमें प्रेसान मत करो तबी पुलीस ने धोके से सभी घरवालों किसे मोबाइल ले लिये और उनको एक कमरे में बंद कर दिया उन महिलाओं और प्रिवार्जनों के पक्स लेने वाले गुट्टू और विक्की को भी पुलीस ने गाड़ी में हाथ बांद कर डाल दिया पुलीस ने आनन्दपाल सिंग से कहा कि अगर स्रेंडर नहीं किया तो गट्टू और विक्की को गोली मार देंगे आनन्दपाल ने पंदरा मिनट तक कोई जवाब नहीं दिया पुलीस ने दिखाने के लिए पांच हवाई फायर किये और कहा कि विक्की और गट्टू को दो दो गोली पेर में मारी है अगली गोली सिर में मारेंगे आनन्दपाल ने कहा कि मैं सरेंडर करने को तयार हूँ लेकिन आपको मेरी सर्त मानने पड़ेगी पुलीस ने पहले हां कर दी आनन्दपाल ने कहा गट्टू, विक्की और परिवार वालों को छोड़ दो पुलीस वाले तयार हो गए विश्वास के लिए एक केबिनेट मंतरी से बात करने का हवाला दिया तीन राजपूत पुलीस वाले आनन्दपाल से बात करने छट पर पहुँचे जिन में दो कमांडो थे 25 मिनट तक आनन्दपाल से पुलीस वालों की बंद कमरे में बात हुई तीन पुलीस वालों को जब सरेंडर का पक्का विश्वास हुआ तो फिर तीन पुलीस अधिकारी छट पर पहुँचे फिर विश्वास के लिए पुलीस अधिकारी ने एक नागोर के केबिनेट मंतरी से फोन पर बात कराई आनंदपाल फोन पर बात से आस्वस्थ हो गया और सरेंडर करने को तयार हो गया पुलीस वालों ने उसके अतियार और गौली जबत कर लिए लेकिन दस मिनट बाद दस बज कर तेईस मिनट पर जेपूर से एक खोन आया और पुलीस ने एंकाउंटर का फेसला किया दस पुलीस वाले सीडियों से उपर चड़े तीन राजपूर पुलीस वाले और तीन अधिकारी पहले से मोजूद थे उनमें से एक पुलीस वाले ने खुद की पिश्टल से आनंदपाल के सिर में गोली मारी वो गिन्ने लगा तो उसने पुलीस वाले पर जप्टा मारा औ और वो सीडियों की तरफ वहीं गिर गया और अपने प्रान त्याग दिये। गोली की आवाज सुनकर आंगन में खड़े पलीस वाले ने तीन फायर किये दिवार में टक राकर पलीस की राइफल से ही पलीस वालों को गोली लगी यह गठना 10 बज कर 35 मिनट की है। तबी एक पलीस वाले ने आनदपाल के सीने के पास में गोली मारी उसके बाद पलीस वाले ने 10 मिनट तक आला दिकारियों से बात की और बधाई दी। फिर आला दिकारियों के निर्देश पर एक हत्या को एंकाउंटर का रूप देने के लिए आनन्दपाल की एक केफोटी सेवन से उसकी ही गोलियों से करीब सो राउंड फायर पुलिस की गाड़ियों पर और खेत में किये दस बजगर पिच पन मिनट तक यह खबर मीडिया को दे दी गई यह जो अब तक आपने जो कुछ भी सुना वो हमारी या पुलिस वालों के दवारा बताई आनन्दपाल सिंग के एंकाउंटर की कहानी नहीं थी बलकि यह कहानी राजपूत समाज के अनेक लोगों के दवारा बताई गई कहानी थी